आवाज़ इंडिया के सभी दर्शकों को आवाज़ इंडिया नागपुर की तरफ से मेरा जय भीम। आज हम लोग आवाज़ इंडिया के स्टूडियो से आपके सामने कुछ कोविड 19 के बारे में डिस्कस करने के लिए आए हैं। हम सभी जानते हैं जैसा कि मार्च माह से लेकर तो अभी तक हम लोग रेगुलरली हर रोज़, हर दिन, हर समय सिर्फ एक ही चीज़ से पीड़ित है, ग्रसित है। हर तरफ एक ही माहौल चल रहा है, Covid nineteen, Covid nineteen and Covid nineteen. Covid nineteen एक महामारी घोषित हुई है, सभी जानते हैं, सभी अवगत है इस चीज़ों से, परंतु उसका खौफ हम लोगों के बीच में बेहद अजीब तरीके से हमारे सबके घरों में घुस चुका है। इनफैक्ट हम ये कहें कि कोविड नाइन्टीन महामारी जितनी नहीं फैली, उससे कई गुना ज़्यादा हमारे अंदर उस महामारी का खौफ फैला हुआ है, जिससे आज हम ज़्यादा ग्रसित हैं। और अभी हम इस वक्त अगर बात करें तो हम बात करते हैं कि कोविड नाइन्टीन का खौफ हमने लेना है और क्यों लेना है। यदि कोविड नाइन्टीन है, अस्तित्व में है, चल रहा है, ठीक है, लेकिन उसका खौफ हमारे अंदर किस कदर, किस तरीके से घर कर गया है, उस विषय पे हम लोग आज थोड़ा सा आपके साथ चर्चा करना चाहेंगे, जिसके लिए मैं शुरुआत यहाँ से करती हूँ। मैं एक छोटा सा स्टोरी आपको बताती हूँ, सुनाना चाहूँगी। ये काफ़ी पुराना स्टोरी है, मेरे ख्याल से लगभग लोग इससे अवगत होंगे, परंतु मैं फिर से यहाँ एक छोटा सा स्टोरी आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ। एक गांव था, बेहद समृद्ध गांव। गांव में खुशहाली, समृद्धि और खुशहाली के साथ लोगों को बहुत ज़्यादा आनंदित रखने वाला माहौल, इस तरीके का एक बहुत सुंदर गांव था। उस गांव में एक फ़कीर रहा करते थे और वो जो फ़कीर है वो उस गांव में लोगों की सेवा करने में अपना पूरा का पूरा समय देते थे। गांव का माहौल इतना खुशनुमा था कि ना तो किसी के घरों में कलह हैं, ना झगड़ा है, ना कोई तकलीफ है, सभी लोग मज़े में खुश होकर समृद्धि से रह रहे थे। अब एक दिन, एक रात की बात है, फ़कीर गांव के बाहर ही एक अपना छोटा सा कुटिया डालकर रहते थे और वो अपने कुटिया में ध्यान साधना विपश्यना करने में लगे हुए थे। इतने में उनके पास से एक साया गुजरा।
तो फ़कीर ने ऑब्वियसली वो साये को रोका और साये से पूछा कि आप कौन हो और कहाँ जा रही हो? तो साया रुका और साया ने कहा कि मैं मौत हूँ और मैं इस गांव में जा रही हूँ। तो फ़कीर ने पूछा कि आप मेरे गांव में क्यों आई है, आप मौत है, मेरे गांव में क्यों आई है? तो मौत ने कहा ये विधि का विधान है, लिखित है, मुझे इस गांव से लोगों को ले जाना है, मैं महामारी फैलाने आई हूँ और मुझे इस गांव से 300 लोगों को लेकर जाना है, ये विधि का विधान है, मैं बदल नहीं सकती। इस पर फ़कीर थोड़े दुखी हुए और दुख में उन्होंने पूछा कि क्या वाकई में आप यहाँ से लोगों को ले जाने आई हो? बोले हाँ, मैं महामारी हूँ और मैं 300 लोगों को लेकर जाने आई हूँ। तो महा उन्होंने पूछा फ़कीर ने फिर से, कितना समय के लिए आई हो आप? तो मौत ने कहा मैं एक सप्ताह के लिए आई हूँ और एक सप्ताह के अंदर मैं 300 लोगों को ले जाने वाली हूँ। फ़कीर ने कहा ठीक है, विधि का विधान है, हम नहीं बदल सकते, नियति है, नेचर है, आप जाइए और अपना काम करिए, परंतु एक सप्ताह के बाद आप यहीं से गुजरेंगी और आप मुझसे मिलकर जाएंगी। तो मौत ने कहा ठीक है, एक हफ्ते बाद मैं आपसे मिल के जाऊंगी। ऐसा कहकर मौत गांव में चली गई और मौत ने उसी रात से अपना तांडव मचाना शुरुआत कर दिया। सुबह तक गांव में एक घर में चार लोग, दूसरे घर में पांच लोग, तीसरे घर में दस लोग, चौथे घर में पांच लोग, ऐसे करके गांव के पूरे लोग उस महामारी के चपेट में आए, जो कि बहुत समृद्ध, बहुत खुशहाल जिंदगी जीने वाले लोग थे। ये लोग उस महामारी के चपेट में आए और फटाफट उनकी मौतें होने लगी। एक सप्ताह बीत चुका और एक सप्ताह भरे के अंदर वहां कम से कम तीन हजार लोगों की मौतें हुई। एक सप्ताह के भीतर तीन हजार की मौतें हुई। और एक सप्ताह जब खत्म हो गया तो विधि का लिखा हुआ मौत का साया अपने कर्मों पे अटल था, वो वहां से आगे बढ़ी, चलते बनी और जाते जाते फकीर से मिलकर गई। और वाकई में उस समय उसको फकीर ने रोका। फकीर ने कहा मैं आपको यहाँ से नहीं जाने दे सकता, इतने लोगों की जान लेकर नहीं जाने दे सकता, क्योंकि आपने मुझसे वादा किया था आप केवल 300 लोगों को लेकर जाने वाली थी, आपने तो 3000 लोगों की जाने ली है, मैं आपको नहीं जाने दे सकता। तो मौत ने मुस्कुराकर कहा मैंने कोई वादा खिलाफी नहीं की है, मैं मेरे वादे पर अटल हूँ, कायम हूँ, मैंने केवल 300 लोगों की ही जान ली है।
तो 300 लोगों की जान यदि आपने ली है तो ये 3000 लोगों का आंकड़ा कैसे हुआ? फकीर ने बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछा। इस पर मौत ने कहा, मेरी कोई गलती नहीं है, मेरे, मेरा वादा खिलाफी नहीं की है मैंने। मैं केवल 300 लोगों को ले जाने आई थी और मैं आज भी 300 लोगों को ही लेकर जा रही हूँ। ये जो बाकी के लोग मरे हैं, ये मेरी महामारी से नहीं, ये केवल डर से मरे हैं, डर से मरे हैं। इस स्टोरी से आप समझ सकते हैं कि कोई भी महामारी हो या बीमारी हो, वो महामारी से ज़्यादा उसका खौफ, उसका डर जो हमारे अंदर बस गया है या बस चुका है, वो डर हमें हर पल, हर समय मौत के करीब ले जाता है। हम बहुत बड़े नहीं हैं, परंतु हम इतने ज़रूर समझदार हैं कि हम ये बात बिल्कुल ध्यान में रखें। ये स्टोरी बताने के पीछे मेरा आपको उद्देश्य यही था कि लोगों के अंदर डर, खौफ जो बैठा हुआ है आज, वो हमारे लिए ज़्यादा घातक है और वही चीज़ें हो रही है आज हमारे कोरोना महामारी में। हम देखिए, कोरोना का आज यदि हम बात करते हैं, कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक का हम यदि आज बात करते हैं, तो आप डेली न्यूज़ चैनल पे देखते हैं, डेली अलग-अलग न्यूज़ चैनल पे आप देखिएगा, भारत का फिगर आपको दिखेगा, कोरोना से संक्रमितों का फिगर दिखेगा आपको 36 लाख के लगभग। ये कल तक का फिगर था। मौतें हो रही है उसमें नब्बे हज़ार के लगभग अभी तक हुई है। नहीं, मेरा कहने का मतलब ये है आपसे कि नब्बे हज़ार मौतें 36 लाख संक्रमितों में से, मतलब ये फिगर कितना हो गया कि हमारे यहाँ कोरोना का मृत्यु दर सिर्फ मेरे यहाँ ही नहीं, हमारे पूरे वर्ल्ड वाइड अगर हम बात करें, वर्ल्ड वाइड यदि बात करें तो मृत्यु दर 2 से ढाई परसेंट या तीन परसेंट ही है। उससे ज़्यादा इस बीमारी से मृत्यु का दर अभी तक सामने नहीं आया है। फिर भी हम लोग उससे कंटिन्यू डरे हुए हैं। कंटिन्यू मतलब पूरा समय मैं सुबह उठती हूँ सोकर तो मेरे सामने एक क्वेश्चन मार्क होता है आज कि आज मैंने कोरोना से बचना चाहिए। मतलब मेरी सुबह कोरोना से शुरू होती है। मैं खाना खाते समय भी ये सोचती हूँ कि मैं खाना खाऊं तो रात का खाना खाने तक के मुझे कोरोना नहीं होना चाहिए। मैं रात का खाना जब बनाती हूँ और रात का खाना खाकर मैं सोने जाती हूँ, तब भी मेरे दिमाग में ये बात होती है कि आज मुझे कोरोना नहीं हुआ, ये ठीक है, कल भी नहीं होना चाहिए। अर्थात मेरे जीवन में, मेरे हिस्से में सबसे ज़्यादा एनक्रोचमेंट हम कहते हैं जिसको अतिक्रमण, मेरे जीवन में इस बीमारी ने अतिक्रमण कर रखा है और उसका दोष हम बीमारी को दे रहे हैं।
ये बिल्कुल सही नहीं है। जिस बीमारी का मृत्यु दर कम है, ठीक है, हम मानते हैं संक्रमण है, यह बीमारी बहुत जल्दी संक्रमण फैलाती है। डेफिनेटली ये जो वायरस है, ये वायरस बहुत जल्दी संक्रमण फैलाता है, एक से दूसरे को, दूसरे से तीसरे को, यानी मल्टीपल लोग जो है वो संक्रमित हो रहे हैं। सही है ये बात, बिल्कुल। संक्रमण से बचने के लिए हमें कई सारे लोगों की तरफ से कई सारे तरीके के उपाय भी बताए जा रहे हैं जो हम फॉलो कर रहे हैं और हमने करना चाहिए। एक जिम्मेदार नागरिक बनकर भाई मैं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करूं, और डेफिनेटली मैंने सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो पालन करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? मैं किसी भी अपरिचित से मिलूं या किसी भी दूसरे व्यक्ति से मिलूं तो मैं एक छः फीट का डिस्टेंस बना के चलूं, ताकि संक्रमित वो है या नहीं है तो भी मुझे संक्रमण ना लगे। हम सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करें, हम मास्क पहनकर ही जाए। ये बात और है कि इस वक्त मैं स्टूडियो में हूँ और स्टूडियो में चूंकि मेरे अलावा कोई और नहीं है इसलिए मैंने मास्क नहीं पहना है, अन्यथा आप ये कहेंगे कि आप खुद बोल रही है और आपने खुद ने मास्क नहीं पहना है और आप सलाह दे रही है लोगों को कि मास्क पहनिए। तो ये बात सही है आपकी, मास्क हम पहने। मैं घर से बाहर निकलते समय तो रात को घर पहुंचते तक पूरा टाइम मास्क लगा कर रखती हूँ। ये हमारा एक कड़ाई से पालन करने वाला नियम बना लीजिएगा आप। हैंड सैनिटाइजर का यूज़ करिए, स्वच्छता रखिए। बार बार हम लोगों से सुनते आते हैं और बार बार इन चीज़ों को हमें अगर बताता है कोई तो वो सामने वाला गलत नहीं कर रहा है। देखिए, मुझे एक चीज़ समझ में आती है कि मैं बीमार हूँ इसका डर सबसे ज़्यादा मुझे रहेगा, सामने वाले को नहीं। सामने वाले को कोई फर्क नहीं पड़ेगा दूसरे व्यक्ति को आप बीमार है, कैसी है, क्या है। हाँ, घर के लोगों को पड़ सकता है, परंतु तीसरे व्यक्ति को फर्क नहीं पड़ेगा आप बीमार है या नहीं है, आपको ही फर्क पड़ेगा। परंतु यदि सामने वाला कोई भी थर्ड पर्सन आपको बताता है कि हाँ भाई आप सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो करें, स्वच्छता रखें, तो उसका इसमें कोई उद्देश्य नहीं होता। वो चाहता है कि आप स्वस्थ रहें, आप स्वस्थ रहेंगे, आपका परिवार स्वस्थ रहेगा, हमारा समाज स्वस्थ रहेगा। और चूंकि हमारा समाज बनता है, समाज से अलग-अलग लोगों से जुड़ते-जुड़ते हमारा देश बनता है, तो हमारा देश भी स्वस्थ रहेगा। यही सोचकर सारे लोग एक दूसरे को जो मैसेजेस देते हैं वो सिर्फ इसलिए कि भाई आप भी स्वस्थ रहे, हम भी स्वस्थ रहेंगे, तो उनकी हम सुने। यदि मुझे कोई बताता है कि मैडम आप हाथ सैनिटाइज करिएगा, मैं बिल्कुल उनकी बात से सहमत रहूंगी, मैं मानूंगी उनकी बात कि मुझे हाथ धोने चाहिए, मुझे हाथ सैनिटाइज करने चाहिए, मुझे स्वच्छता का पालन करना चाहिए। यही चीज़ें हम भी चाहते हैं कि आप भी अपने घर परिवार को ध्यान में रखकर, अपने घर के बच्चों को ध्यान में रखकर, अपने घर के बड़े बुजुर्गों को ध्यान में रखकर आप भी स्वच्छता का पालन करें।
क्योंकि स्वच्छता का पालन करना ही इससे, इस बीमारी से दूर रहने का एक बेहतर तरीका है, दूरी बनाने का बेहतर तरीका है, ये मेरा आपको कहना है। तो हम स्वच्छता पालन करते हैं, हम लोग सैनिटाइज़र यूज़ करते हैं, हम लोग मास्क पहनते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो करते हैं, सब करते हैं, फिर भी एक चीज़ है जो मुझे सताती है और वो है खौफ। ये करने के बावजूद मेरे अंदर एक चीज़ बैठ गई है, कोरोना का खौफ। तो आज हम सिर्फ और सिर्फ यही विषय आपसे शेयर करना चाहते हैं, यही विषय आपके सामने प्रस्तुत करना चाहते हैं कि खौफ ये बीमारी से नहीं है, खौफ मेरे अंदर उत्पन्न हुआ है। ये खौफ मेरे अंदर से आया है जिसको मैंने दूर करना है। बीमारी को क्या लेना देना, कोरोना को क्या पता कि वो हो रहा है आपके अंदर आ रहा है, कोरोना को क्या लेना देना, नथिंग एल्स। पर खौफ जो अपने अंदर पैदा हो रहा है उसको तो मुझे ही निकालना होगा और उसके लिए मुझे ज़रूरी है कि मेरा मेंटल हेल्थ, जिसको हम कहते हैं मानसिक स्वास्थ्य, ये बेहतर करे। सबसे ज़्यादा फोकस हम सिर्फ इस बात पे दें कि मुझे हेल्दी रहना है और मेंटल हेल्थ रखनी है। मेंटल हेल्थ को ज़्यादा मुझे तवज्जो देनी है किसी और हेल्थ से ज़्यादा, क्योंकि हेल्थ सेक्टर में हमारी फिजिकल हेल्थ को ट्रीटमेंट देने के लिए आपको कई सारे लोग मिलेंगे, कई सारे डॉक्टर्स मिलेंगे, कई सारे योगासन वाले अलग-अलग तरीके मिलेंगे आपको, लेकिन मेंटल हेल्थ को संभालने के लिए आपको ना तो ऐसे कोई एज सच डॉक्टर मिलेंगे और ना ही कोई ऐसे व्यक्ति मिलेंगे जो आपकी मेंटल हेल्थ का केयर करे। मेंटल हेल्थ को बनाने का काम, मानसिक स्वास्थ्यता को निभाने का काम ये केवल मेरा है, केवल और केवल मेरा। और वो निर्भर करता है इस पर कि मैं किसी भी स्थिति को किस तरीके से आंकती हूँ, किस तरीके से मैं हैंडल करती हूँ। इसीलिए हमारा फोकस उस चीज़ पे होना चाहिए कि मुझे मेरे मेंटल स्वास्थ्य को, मेरे मानसिक स्वास्थ्य को किस तरीके से बरकरार रखना है, किस तरीके से बूस्टअप करना है, बढ़ाना है। और एक बात मैं आपसे कहना चाहती हूँ, मतलब मेरा एक सवाल है आपसे कि मेरा राज किस पर होना चाहिए? क्या बीमारी ने मुझ पर राज करना चाहिए या मैंने बीमारी को हटा देना चाहिए? ये सवाल आप स्वयं अपने आप से पूछे कि मुझ पे कौन राज करेगा। यही सवाल आता है आपके मेंटल हेल्थ का, मेरे मानसिक स्वास्थ्य का। और मानसिक स्वास्थ्य हमारे लिए ज़रूरी क्यों है? सिर्फ इसलिए नहीं कि मैं मानसिक स्वास्थ्य रहूंगी तो सारी बीमारियां दूर होंगी, हाँ, not at all. देखिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए कोरोना काल में कई सारे इम्यूनिटी इम्यूनिटी बढ़ाने वाले मेडिसिन्स, कई सारे प्रोडक्ट्स आज हमें मार्केट में मिलते हैं, अवेलेबल है। आ, हम लोगों को डे टू डे कोई ना कोई एक व्यक्ति सलाह देते ही है कि आप ये काढ़ा लीजिएगा, बिल्कुल सही सलाह देते हैं। हमने काढ़े लेने चाहिए, हमने गर्म पानी पीना चाहिए। गर्म पानी दिन में बहुत ज़्यादा ना पिए क्योंकि गर्म पानी स्वास्थ्य के लिए कई बार घातक भी होता है, लेकिन ये कोरोना काल चल रहा है तो हम घर में कम से कम दो से तीन बार गर्म पानी का सेवन करें। रात को सोने के पहले हम कम से कम गर्म पानी में हल्दी एक चम्मच डाल के उसमें उसका काढ़ा बनाकर पिए। ये हमारी इम्यून पावर को बूस्टअप करता है। इम्यूनिटी पावर को बूस्टअप करने के लिए ऐसे कई सारे तरीके की चीज़ें हमें मिलेगी जो कि नेचर में अवेलेबल है, जो कि मार्केट में अवेलेबल है, परंतु मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ाने के लिए ऐसी चीज़ें नहीं मिलेंगी हमें। वो आपको सेल्फ मोटिवेशन से, सेल्फ डेवलपमेंट के ज़रिए ही मिल सकती है। यही पॉइंट है हमारा आज का कि मेरी मेंटल हेल्थ, मेरा मान, मानसिक स्वास्थ्य कैसा हो, किस तरीके से हो। ठीक है, बीमारी है, है बिल्कुल है, वो है, चल रही है, और हम ये नहीं कह सकते वो कब तक चलेगी। हम ये नहीं कह सकते कि उस बीमारी की चपेट में मैं आऊँगी नहीं आऊँगी। हाँ, ये सारी चीज़ें काल्पनिक है, कब तक चलेगी ठीक है, कोई एक उसका सॉल्यूशन नहीं दे पाएगा। मेरे अंदर आएगी या नहीं आएगी ये भी काल्पनिक है, कल्पना है। आपने यदि ठाना कि मेरे अंदर नहीं आनी चाहिए तो नहीं आएगी। आपने यदि ठाना कि मेरे लड़ाई के दायरे मुझे बढ़ाने हैं, मेरी लड़ाई जो है वो सामान्य लड़ाई नहीं है, मेरी लड़ाई है लोगों के साथ, उन लोगों के साथ जो कोरोना से ग्रस्त होकर निगेटिविटी फैलाते हैं, मेरी लड़ाई उनसे है और मेरी लड़ाई सबसे बड़ी है कोरोना से। और कोरोना, मैंने पहले ही कहा कि कोरोना बीमारी, ये बीमारी यहाँ वहाँ नहीं, ये आपके दिमाग में घुसी हुई है। शरीर में बाद में आई, पहले आपके दिमाग में आई। हम ज़्यादा से ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं, हम ज़्यादा से ज़्यादा विचलित हो जाते हैं सिर्फ ये सोचकर कि कोरोना है, कोरोना है और कोरोना है। इस बीमारी से हमें विचलित होने की कतई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं। आप विचलित ना होइए। मुझे इस पे ध्यान केंद्रित करना होगा हर समय, हर वक्त, क्योंकि मुझे केवल अकेले को नहीं संभालना है, मुझे मेरे परिवार को संभालना है, मुझे मेरे फैमिली के लोगों के साथ मेरे रिश्तेदारों को संभालना है और रिश्तेदारों के साथ साथ भैया मुझे मेरे सम, समाज को भी संभालना है, उनको भी लेकर चलना है। तो जब बात यहाँ तक आती है तो उसकी शुरुआत मुझसे हो, और मुझसे शुरुआत कैसी होगी? पहले ये मैं ठान लूँ कि कोई कोरोना वायरस ऐसा नहीं है जो मुझे बेचैन कर सके या मुझे विचलित कर सके या मुझे हरा सके। ये बात पहले गांठ बाँध लीजिए आप सारे लोग। ऐसी कोई बीमारी नहीं है जो आपको विचलित कर सके। महामारी का पार्ट एक अलग, हमें प्रिकॉशन लेनी है वो पार्ट अलग, लेकिन उस कोरोना को हमारे दिमाग में नहीं जाने देना है। कोरोना शरीर पे वार करे ठीक है, पर उसने दिमाग पे वार नहीं करना चाहिए आपके, क्योंकि आपके दिमाग पे वार करेगा, आपका सबसे बड़ा जो सिस्टम होता है जिसे हम सर्वर कहते हैं, कंप्यूटर का सर्वर, यानी कि आपका दिमाग, आपके दिमाग से संचालित होता है पूरा शरीर, आपके दिमाग से संचालित होती है पूरी बीमारियाँ। यदि मेरा दिमाग, मेरा माइंड प्रसन्न रहे, खुशहाल रहे, तो कोई मुझे ज़रूरत नहीं है किसी भी चीज़ की डरने की, किसी भी चीज़ का आवश्यकता नहीं, कोई बीमारी मुझ पे हावी नहीं हो सकती है। मेरे दिमाग ने उसको भगा दिया है, डर डर निकाल दिया है मेरे अंदर से। ये पॉजिटिविटी आपके अंदर तब आएगी जब आप शुरुआत में ये सोचे कि मेरा मानसिक स्वास्थ्य मैं किस तरीके से रखूं। और इसकी शुरुआत करने के लिए कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है हमें, कहीं ना भटके, कोई ज़रूरत नहीं। हमें बीमारी को हराने के लिए, मेरे मानसिक स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए, इसके खौफ को बाजू करने के लिए मुझे पहले मेरे अंदर झांकना होगा। और मेरे अंदर झांकने के लिए मुझे क्या करना होगा? पहले तो मुझे ये सोचना होगा कि मैं कितने बार कोरोना के बारे में सोचती हूँ। एक छोटा सा किस्सा बताती हूँ आपको, बहुत छोटा सा किस्सा है लेकिन कारगर है। मेरी फ्रेंड है और मैरिड है, एक छोटी सी बच्ची है और घर में उनके सासू माँ हैं। हर रोज़ सासू माँ के सास बहू के झगड़े, डेली वाले, और डेली वाले झगड़ों के कारण घर पूरा डिस्टर्ब। रीज़न कोई नहीं है, there is no reason at all, झगड़े का कोई कारण नहीं, छोटी छोटी बात के लिए झगड़ा, ये ऐसा क्यों हुआ, वो वैसा क्यों हुआ, ये आपने ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया। इन झगड़ों के कारण पूरा घर, पूरा परिवार डिस्टर्ब, सारे लोग डिस्टर्ब। और मेरी फ्रेंड के जो पति है वो बेचारे ऑफिस में जाएं तो दिन भर सिर्फ एक ही काम करे कि दिन भर के झगड़े सोचते रहे कि आज ये हो गया तो वैसा क्यों हुआ, वैसा हुआ तो ऐसा क्यों हुआ, ये हो सकता था, वो हो सकता था। इन सब सोच के कारण पूरा घर डिस्टर्ब। ना ये व्यक्ति ऑफिस में अपना एफर्ट्स दे पा रहे हैं, अपना काम कर पा रहे हैं, ना मेरी फ्रेंड अपनी लाइफ जी पा रही है, ना बच्ची को संभाल पा रही है, ना बच्ची को भविष्य देख पा रही है, नथिंग एल्स, सब कुछ डिस्टर्ब। ऐसी उनकी लाइफ में शुरू था।
सडनली एक दिन बर्डी में एक रेस्टोरेंट में मुझे मिली और मुझे देखकर बड़ी प्रसन्न हुई, खूब प्रसन्न हुई, गले मिली। बोले यार आपको देखकर बहुत अच्छा लगा, कितने सालों बाद मिल रही हो, वगैरह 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 वगैरह। तो हम लोगों की पुरानी बातें शुरुआत हो गई। अब फ्रेंड्स है तो ऑब्वियसली बातें तो बढ़ेगी। हम लोगों ने डिस्कशन शुरू किया। फिर मैंने उससे पूछा कि यार कैसी चल रही है लाइफ? तो उसने बहुत रोकर, बहुत फीलिंग्स एक्सप्रेस करके उसने मुझे बताया ऐसा है वैसा है, ये है वो है, ऑल the time पूरा समय मेरे पति सिर्फ माँ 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 सोचते रहते हैं, पूरा टाइम माँ को देते हैं, भाजी लानी है माँ को पूछेंगे, शॉपिंग जाना है माँ को पूछेंगे, ये करना है माँ को पूछेंगे, वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसा सब चालू था। मैंने पौना घंटा उसके साथ बातें की, उसका मन हल्का किया और वो ज़रूरी था क्योंकि कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस उसके माइंड में है। शरीर से ठीक दिख रही थी पर माइंड में डिस्टर्बेंस है। आधा घंटा होने के बाद मैंने उससे पूछा कि आप शेड्यूल कैसा करती हो, घर का आपका शेड्यूल कैसा है? <clears throat> बोले मैं सुबह खाना पकाती हूँ वगैरह वगैरह, काम करती हूँ घर के, ऑफिस चली जाती हूँ क्योंकि वो एक वर्किंग वुमेन है। ऑफिस से फिर मैं घर आती हूँ शाम को, फिर शाम को घर आने के बाद घर का खाना बना लेती हूँ। फिर मैंने उससे पूछा कि ये सब जब करती हो आप, सुबह खाना बनाना, उठना, उठने से लेकर खाना बनाने से लेकर घर के काम करने से लेकर ऑफिस में जाना, then office के दिन भर के काम खत्म करना और दिन भर के काम खत्म करके फिर वापस घर आना, वापस घर आके खाना बनाना और फिर से आप घर में रात तक सोने जाना, ये पूरे समय का जो शेड्यूल है, ये पूरे शेड्यूल में आपके दिमाग में क्या चलता है? मैं वही बताना चाह रही हूँ। बोले आपसे मैं पूरा टाइम डिस्टर्ब रहती हूँ। इस व्यक्ति की माँ, मेरे पति की माँ मुझे जीने नहीं दे रही है, मैं पूरा टाइम सोचते रहती हूँ। बोले मैंने कहा अच्छा मुझे ये बताओ, आपके पति आपकी सासू माँ को कितना समय देते हैं? पूरा समय देते हैं बोले। मैंने कहा कैसे पूरा समय देते हैं, क्या वो 24 घंटे सासू माँ के साथ रहते हैं? बोले नहीं बिल्कुल नहीं, ऑफिस चले जाते हैं। मैंने कहा 8 घंटे साथ में रहते हैं? बोले नहीं बिल्कुल नहीं, 2-3 घंटे साथ में रहते हैं। मैंने कहा ओके, अब देखो पॉइंट कहाँ है। पॉइंट यहाँ है कि आपके सासू माँ तो घर पर है, she is happy, she is fine, वो अपना काम कर रही है, लेकिन आप आपकी सासू माँ को 24 घंटे में से 18 घंटे आप खुद अपनी सासू माँ को दे रही हो। तो उसने पूछा कैसे मैं 18 घंटे दे रही हूँ? तो मैंने पूछा ऑब्वियसली आप ऐसा 18 घंटे दे रही हो, कैसे? आप सुबह उठते साथ सासू माँ के बारे में सोचती हो, काम करते करते सोचती हो, ये ऐसा क्यों करती है, वैसा क्यों करती है, ये हो गया वो हो गया। रात को सोने जाती हो तब भी सासू माँ होती है, ऑफ कोर्स होती है बोले। मैं फिर मैंने उससे कहा कि देखिए आप भले ही आया है, लेकिन आपके दिमाग में पूरा टाइम आपकी सासू माँ है, और सासू माँ जो है वो कोई विलन नहीं है। विलन कैरेक्टर आपके दिमाग ने पैदा किया है, आपके दिमाग की उपज है। उस मैटर को आप रिजॉल्व कर सकती हो। आप अपने जीवन का पूरा समय किसको दे रहे हो, ये डिपेंड करता है मेरी सोच पे। मैं क्या सोचती हूँ, मैं किस सोच पे ध्यान केंद्रित करती हूँ, इस पे डिपेंड करता है कि मैं मेरा समय किसे दे रही हूँ। तब उसको ये बात समझ में आई, यस you are right. और उस दिन से लेकर तो आज तक उसकी एक कंप्लेंट नहीं है। उसने मुझे एक बार मिलके खुद फोन करके कहा कि I am very happy कि आज मैं मेरे दिमाग में सासू माँ को नहीं रखती हूँ, वो जो भी कर रही होगी let her do, कर लेने दो। मेरा दिमाग, मेरा समय सिर्फ और सिर्फ मेरे और मेरे परिवार के लिए लगाती हूँ, मेरे काम के लिए लगाती हूँ, और इस कारण से हमारी लाइफ स्वस्थ चल रही है। There is no disturbance at all. ये छोटा सा किस्सा हर घर में होता है, डेफिनेटली होता है, और क्योंकि हम सामाजिक प्राणी है, होते रहेगा। ठीक, डिपेंड ये करता है कि मैं मेरा समय ज़्यादा किस पे केंद्रित करती हूँ, किसे समय देती हूँ, मैं मैं किसको समय ज़्यादा देता हूँ, ये डिपेंड करती है आपकी सोच पे। और वही चीज़ें आज हमको दिख रही है, जैसे कि मैंने पहले बताया आपको, सुबह उठते साथ मेरी सोच कोरोना को लेकर शुरू होती है, दोपहर के खाने तक, सब्जी बनाते तक मेरी कोरोना को सोच शुरू होती है कि ये सब्जी को कोरोना वायरस ना लगा हुआ हो, मैं सब्जियों को साबुन से धोती हूँ। ठीक है, कोरोना है, ठीक है, हमने उसको डिनाई नहीं किया, लेकिन उसके अस्तित्व से कई ज्यादा गुना अस्तित्व उसका आपके माइंड में है, और यही से हमें उसको थोड़ा दूर करना है, थोड़ा स्वस्थ रहना है। जिस तरीके से हम अपने जीवन को, अपने माइंड को फ्रेश रखना चालू करेंगे, जिस दिन हम लोग ये सोचना चालू करेंगे कि है यार ठीक है, it's okay, वो तो है, लेकिन मुझे उससे जीत हासिल करनी है, और ये जीत हासिल तभी होगी जब मेरा मानसिक स्वास्थ्य बेहद प्रसन्न रहेगा, समृद्ध रहेगा, बेहद प्रसन्न है, ठीक है, आ रहा है, ओके, it's okay, precautions मैं लेती हूँ, लेकिन मेरे दिमाग पे उसको हावी नहीं होने देना है। कोरोना मेरे दिमाग पर हावी नहीं होना चाहिए। जिस दिन ये टारगेट मैं रखती हूँ, उस दिन से आप खुद देखेंगे कि आपका जीवन सामान्य होते आ रहा है। आज जो असामान्य लाइफ हम जी रहे हैं, उसको हम लोगों को सॉल्व करने का तरीका भी मुझे ही निकालना होगा। There is no God कि वो आए, ऐसी एक छड़ी घुमाए और कहे कि हाँ सब ठीक हो गया, तथास्तु, ऐसा कुछ होने वाला नहीं। मेरे मानसिक स्वास्थ्य को मुझे ही सुधारना होगा, और जिस दिन मेरा मानसिक स्वास्थ्य सुधारना शुरू हो जाएगा, उस दिन से आप खुद देखेंगे कि कोरोना का खौफ मेरे अंदर अब नहीं है।
तो बीमारी से ज़्यादा हम बीमारी के डर से मर रहे हैं, हर रोज़ मर रहे हैं, हर समय मर रहे हैं। तो भाई मुझे जब इतनी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, मैं इतनी ज़्यादा तकलीफ़ में गुजर रहा हूँ, ये तकलीफ़ मुझे किसी और की दी हुई नहीं है, ये तकलीफ़ मैंने खुद ली है, क्योंकि कोरोना आपके दिमाग पे असर कर चुका है और उस दिमाग पे असर करने के कारण वो हमारे घरों तक असर कर रहा है, हमारे बच्चों तक असर हो रहा है। आप देखेंगे हम लोग नॉर्मल लाइफ एक मार्च तक, मार्च के पहले तक जी रहे थे, स्वस्थ लाइफ जी रहे थे, हेल्दी लाइफ जिसे हम कहते हैं, बच्चे खुश, सब खुश। आज हम बच्चे को अगर गले भी लगाए तो भी एक पॉइंट मन में आता है, अरे यार बच्चे को कोरोना ना हो जाए। क्या हम नॉर्मल है? नहीं, हम नॉर्मल नहीं हैं। बच्चे को कोरोना ना हो जाए ये सोचना बिल्कुल सही है, प्रिकॉशंस उसके लिए हमने ली है, ले रहे हैं, लेकिन मानसिक जो स्थिति है वो आज भी हमारी भयंकर हो गई है, विपरीत हो चुकी है। हम पहले जैसे नहीं रहे, नॉर्मल लाइफ नहीं रही। तो इस नॉर्मल लाइफ को फिर से नॉर्मल करने के लिए हमें खौफ से दूर रहना होगा। मेरे मेंटल स्वास्थ्य को, मेरे मानसिक स्वास्थ्य को मैंने ही ठीक करना होगा, क्योंकि कोई और नहीं ठीक करेगा उसे। जिस दिन आप उसकी शुरुआत करते हैं, आप खुद पाएंगे कि यहाँ मुझे खौफ नहीं है, खौफ नहीं है अर्थात मैं मेरा जीवन स्वस्थ जी सकती हूँ, बेहतर तरीके से जी सकती हूँ। और खौफ हटाने के लिए हम लोग अपने ही घरों में छोटी-छोटी चीज़ें करें, हम व्यस्त रखें अपने आप को, कामों में व्यस्त रखें, और जिस समय हम काम कर रहे हैं उस समय भी हमारे दिमाग में कोरोना ना हो। कोई भी काम करें आप, जो पसंद है, सिलाई, कढ़ाई, सिंगिंग, डांसिंग, कंप्यूटर, एनीथिंग, जो भी हमें पसंद है वो काम हम करें और प्रसन्न मन से करें, खुश होकर करें। योगासन पसंद है, योगासन करें। भाई मुझे मीठा खाना पसंद है, हम मीठा खाएं। भाई मुझे कुकिंग का शौक है, कुकिंग करें। जो पसंद है वो करे। गाने सुने, टीवी देखे, पर टीवी में इडियट बॉक्स ना देखे, जो कि हमारी माइंड को पूरा डिस्टर्ब करता है। ऐसे चैनल से, ऐसी चीज़ों से दूर रहे हम। कोरोना का डर है, लेकिन उसका डर मेरे जीवन पर हावी नहीं होना चाहिए। इसी बात को ध्यान में रखकर हम जो भी करते हैं वो लाइफ में करें। लाइफ को नॉर्मल बनाने का कोशिश करिए, क्योंकि यदि आज हमारी लाइफ नॉर्मल नहीं होती है तो आने वाले कई समय तक हम अपने आप को ऐसा ही रखते हैं, तो एक दिन हम ये पाएंगे कि मेरे अंदर बहुत चेंजेस हो गए हैं और मेरा इतना बदलाव ये सही नहीं है। This is not good for my life, ना मेरे जीवन के लिए, ना मेरे परिवार के लिए। तो हमें अपने जीवन को उस दिशा में नहीं लेकर जाना है और इसीलिए इसकी शुरुआत हम आज से करते हैं, इस वक्त से करते हैं कि स्वस्थ लाइफ, स्वस्थ मानसिकता, स्वस्थ जीवन स्वस्थ फूड, स्वस्थ लिविंग, यहाँ से शुरुआत करते हैं हम, आज से करते हैं। मेंटल स्वास्थ्य पे सबसे ज़्यादा आप ध्यान दीजिएगा, सबसे ज़्यादा कंसंट्रेट करिएगा इस चीज़ पर कि मेरा समय बिजी रहे, हेल्दी लाइफ रहे, मानसिक स्वास्थ्य मेरा बहुत अच्छा रहे, कोई भी निगेटिविटी मेरे अंदर ना आए। अगर आती भी है तो मैं कभी एक विपश्यना का सहारा लूँ, कभी मैं म्यूज़िक का सहारा लूँ, किसी की मदद लूँ, किसी से काउंसलिंग लूँ, लेकिन मैं निराशा को मुझ पे हावी ना होने दूँ। और जिस वक्त निराशा मुझ पे हावी नहीं होगी, डेफिनेटली मेरा खौफ, मेरा डर ये दूर होते रहेगा, धीरे धीरे दूर होगा। और जिस दिन आपका डर दूर हो जाता है उस दिन आप खुद को नॉर्मल पाते हैं। और कोरोना जैसी चीज़ से हम चाहते हैं कि छुटकारा हमें मिल जाए, हमारे परिवार को छुटकारा मिले। इसीलिए ध्यान रखिएगा अपना, केवल और केवल आपके मानसिक स्वास्थ्य पर। यही मेरी आपसे गुजारिश है। हम शुभकामनाएं देते हैं आपको एक स्वस्थ परिवार के लिए, स्वस्थ सुखी जीवन के लिए शुभकामनाएं देते हैं। और हम ये भी कोशिश करते हैं कि आप स्वयं जब दीप प्रज्वलित करें तो औरों के घरों में भी दीप प्रज्वलित करें। दीप प्रज्वलित का अर्थ स्वयं प्रज्वलित होना। मुझे अगर किसी चीज़ का ज्ञान प्राप्त हुआ है, मुझे अगर किसी चीज़ का एक वो मिल गया है सॉल्यूशन, तो डेफिनेटली मैं उसको फॉलो करूंगी और मेरे साथ साथ मेरे समाज, मेरे परिवार, मेरे फैमिलीज़, मेरे रिलेटिव्स, इनके लिए भी मैं वो चीज़ आगे बढ़ाऊंगी। इस ध्येय के साथ हम पहला ध्येय ये रखें कि मेरा मानसिक स्वास्थ्य ठीक रहे, बेहतर रहे, मैं खुशहाली से जीऊँ, खुश जीऊँ, ऑलवेज हैप्पी। जिस दिन आप खुश रहना चालू करेंगे, आप देखेंगे दुनिया पूरी बदल चुकी है, खूबसूरत हो गई है दुनिया। इसलिए खुश रहना शुरू करें, बस खुश रहे। इसका मतलब ये नहीं कि पूरा टाइम हंसते रहे। हंसना और खुश रहना दोनों में अंतर है। पूरा टाइम हंसना कहीं ना कहीं हमें एबनॉर्मल बनाता है, लेकिन मन से प्रसन्न रहना, मन से खुश रहना, ये हमें बहुत बेहतर इंसान बनाता है। और एक चीज़ ध्यान में रखिए, हम जैसा सोचते हैं वैसा ही असर हमारे शरीर पर पड़ता है। तो मेरी सोच यदि प्रसन्न है, मेरी सोच अगर हेल्दी है, मेरी सोच अगर क्रिएटिव है, तो डेफिनेटली मेरा शरीर भी क्रिएटिव बनेगा, मेरा घर परिवार, मेरे आसपास का वातावरण भी बहुत सुंदर हेल्दी बनेगा। इसलिए सोच पॉजिटिव और बिल्कुल पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना है। कोरोना का सामना करना है, लेकिन खौफ से नहीं, खौफ को जीत कर आगे बढ़कर मन प्रसन्न रखकर हमें कोरोना को हराना है। यही हमारा आज का उद्देश्य है आपके लिए। मेरी सबसे गुजारिश है, अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहे और हेल्दी रहे। धन्यवाद।